हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे आटे से बनने वाला Tea time cake, जो कि बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और स्पंजी बनकर तैयार होता है। इस रेसिपी को मैंने बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताया है। आप भी इस रेसिपी को अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। आटे का केक बनाने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी आटा, एक कप दूध, एक कटोरी पिसी हुई चीनी, एक तिहाई कटोरी घी, एक छोटा कटोरी कस्टर्ड पाउडर, एक चम्मच बेकिंग पाउडर, एक तिहाई चम्मच बेकिंग सोडा, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और एक चम्मच वेनिला एसेंस। अब सबसे पहले हम केक का बैटर तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने एक बाउल लिया है और उसमें पिसी हुई चीनी डाल देंगे। ये चीनी मैंने घर में पीस कर तैयार किया है। जो घी लिया था एक तिहाई कटोरी, उसको भी डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। घी की जगह आप अनसॉल्टेड बटर या रिफाइंड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जो दूध लिया है उसको भी थोड़ा-थोड़ा डालकर इसमें अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिश्रण हमारा अच्छे से मिक्स होकर तैयार है। अब हम इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। उसके लिए मैंने एक छलनी लिया है और उसको इस तरह से रखेंगे और इसमें एक एक करके सारी चीज़ों को अच्छे से छान लेंगे, ताकि जो भी कुछ अगर है उसमें मोटी चीज़ तो वो ऊपर रह जाए। इस तरह से डालकर अब हम इसमें बेकिंग पाउडर डाल देंगे, बेकिंग सोडा डाल देंगे और तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप बड़ी छलनी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप एक साथ सारी चीज़ों को डालकर भी छान सकते हैं। अब हम कस्टर्ड पाउडर डालेंगे और इसको भी अच्छे से छान लेंगे। छानने से हमें एक चीज़ का फ़ायदा होता है कि जो हमारे सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं वो अच्छे से एक दूसरे में मिक्स हो जाते हैं और जो हमारा बैटर है वो बहुत ही फ्लफ़ी बनकर तैयार होता है। ये देखिए, इस तरह से अब हम एक स्पून लेंगे और इसको अच्छे से एक साइड को ही मिक्स कर लेंगे। दोनों साइड को नहीं चलाना है, नहीं तो बैटर में गांठें पड़ सकती हैं। और इस तरह से इसको मिक्स करेंगे। बैटर हमें गाढ़ा लग रहा है, हमने जो दूध लिया था उसको हम और दूध इसमें डालेंगे और इसको फिर से मिक्स करेंगे। बैटर मिक्स करते समय हमें थोड़ी सी सावधानी रखनी है। बैटर को बहुत ही हल्के हाथों से और अच्छे से मिक्स करना है। और ये देखिए, बैटर हमारा मिक्स होकर तैयार है। बिल्कुल हमें इसी तरह की कंसिस्टेंसी का बैटर चाहिए। अब हमने जो वेनीला एसेंस लिया है उसको डाल देंगे। मैंने वेनीला एसेंस का इस्तेमाल किया है, आप इसकी जगह दूसरे एसेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। मैंने ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल किया है, आप इसकी जगह टूटी फ्रूटी या केक को प्लेन भी बना सकते हैं। केक का बैटर हमारा रेडी है। केक हम कढ़ाई में बना रहे हैं, इसके लिए हम कढ़ाई को प्री हीट करेंगे।
फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसमें नमक डालकर इसको पाँच से सात मिनट के लिए ढककर प्री हीट होने देंगे। जब तक कढ़ाई हमारी प्री हीट हो रही है, तब तक हम अपना केक टिन रेडी कर लेते हैं। थोड़ा सा तेल डालकर अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। मेरा ये cake tin six by two का है, मैंने उस अनुसार क्वांटिटी बताया है। आप अपने केक टिन के अनुसार क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छे से ग्रीस करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा आटा डालकर इसकी अच्छे से कोटिंग कर लेंगे। आप आटे की जगह बटर पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह अच्छे से इसकी कोटिंग करने के बाद हमारा जो एक्स्ट्रा आटा है उसको हम निकाल देंगे। केक टिन हमारा रेडी है। अब हमारा जो बैटर है हम उसको केक टिन में डाल देंगे। इस तरह से सारा बैटर हम इसमें डाल देंगे और इसको तीन से चार बार अच्छे से टैप कर देंगे। कढ़ाई हमारी प्री हीट हो चुकी है। अब हम इसमें केक टिन रख के 30 से 35 मिनट के लिए केक को बेक होने देंगे। उसके बाद एक बार चेक करेंगे। 35 मिनट हो चुके हैं, केक को हम एक बार चेक कर लेते हैं। जब 20 मिनट हुए थे तब मैंने केक को खोलकर और उसमें इस तरह से काजू रख के इसको डेकोरेट कर दिया था। ये अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। नाइफ़ हमारी प्लेन निकल रही है, इसका मतलब केक हमारा पूरी तरह बेक हो चुका है। अब हम इसको निकाल कर ठंडा होने देंगे। और ये देखिए कितना प्यारा दिख रहा है ये। अब हम इसको कट कर लेते हैं। पंद्रह मिनट के बाद इसको इस तरह से नाइफ़ किनारे से चारों तरफ घुमा देंगे और एक ट्रे में इसको हम निकाल देंगे। और ये देखिए केक हमारा कितना सुंदर गोल्डन ब्राउन पककर तैयार है। अब हम इसके पीसेस कट कर लेते हैं। मैंने स्क्वायर पीसेस में कट किया है, आप अपने पसंद के अनुसार पीसेस बना सकते हैं। ये गेहूँ के आटे का केक बहुत ही हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ही टेस्टी बनता है। इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से आप गेहूँ के आटे का केक अपने घर में बनाएं और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरों को भी शेयर करें। अब एक पीस को हम उठाकर देखेंगे और ये देखिए इस तरह प्रेस करने से केक हमारा फिर से ऊपर उठ रहा है। इसका मतलब केक हमारा परफेक्ट बनकर तैयार है। ये देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है। आप भी इस केक को अपने घर में बनाएं और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें। Thank you.